नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे despatching के बारे में। despatching से मीनिंग क्या है दोस्तों कि जो प्लान है उसको प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करना। हमने कोई प्लानिंग की थी कि फ्यूचर के लिए हम लोग जो प्रोडक्शन है वो इसके द्वारा किया जाएगा, इस पर्सन के द्वारा किया जाएगा, इस टाइम पे किया जाएगा, तो टाइम की रिकॉर्ड कीपिंग करना और जो प्रोडक्शन से रिलेटेड थिंग्स हैं कि किस तरह से एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जो ऑर्डर आया है उसके लिए किस तरह से उसको ट्रांसफ़र करना और जो शॉप वाइज है वहाँ से किस तरह से वो जो कंप्लीशन टास्क होना है उसकी किस तरह से रिकॉर्डिंग करनी है, तो वो सभी चीज़ें जो रिलेटेड है हमारी वो है despatching से। और जो बेसिकली हम लोग बात करें इस छोटे से फिगर से, तो ये जो despatching है ये एक डायरेक्ट लिंक क्रिएट करती है प्रोडक्शन और सेल के बीच में, यानी कि जो प्रोडक्शन है वो हमारा इतना हुआ और सेल जो हमारी है वो इतनी सेल हो रही है, तो उसके बीच में ये कंप्लीटली एक डायरेक्ट लिंक का काम करता है। अब इसको वो जो लिंक है डायरेक्ट वो इस तरह का क्रिएट करना है ताकि हमारे पास प्रोडक्शन टाइमली चलता रहे, रनिंग करता रहे और कंटिन्यूअसली उस जो भी प्रोडक्शन, जो भी प्रोडक्ट का प्रोडक्शन हुआ वो कंटिन्यूअसली उसकी सेल होती रहे। तो इसलिए क्या करता है, जो ऑर्डर्स होते हैं उनको ये ट्रांसमिट, ट्रांसमिटेड करता रहता है, ट्रांसफर करता रहता है जो अलग-अलग शॉप्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक लेथ की शॉप है, यानी कि एक टर्निंग की शॉप है, एक फिटिंग की शॉप है, तो जो जो वर्क होना है उस वर्क के अकॉर्डिंग ही, एक जैसे मशीन की शॉप है वहां पे नंबर ऑफ मशीन्स वर्क कर रही हैं, तो उन मशीन्स के जो शॉप है उनके अकॉर्डिंग उनको जो टास्क है, जो ऑर्डर मिला है उसके अकॉर्डिंग वो जो टास्क है वो देना और उसको टाइमली कंप्लीशन करवाना। तो ये सभी काम कौन करता है, despatching करवाती है। अब छोटा सा ये फिगर है, इसके बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। बहुत ही सिंपल सा फिगर है ये। इस सिंपली फिगर क्यों मैं बनाता हूं, क्योंकि आप लोगों को इसके लिए आसानी रहेगी और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको नंबर बढ़ाने में आसानी रहेगी, इस तरह का बना दोगे तो। इसके बाद एक एक करके जैसे कंटेंट्स हम लोग लिखते हैं उसी तरह इसके बारे में डिटेल लिख सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे जो पहला इसका टास्क है, जो सबसे पहला इसका जो एक्टिविटी परफॉर्म करेगा या जो प्रोसीजर समझे हम लोग despatching में, वो है हमारा यहाँ पे शेड्यूल। अब शेड्यूल से मीनिंग क्या है यहाँ पे, शेड्यूल से मीनिंग है कि जो हमारा जो ऑर्डर्स हैं, जो भी बेसिकली हम लोग जो ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग जो प्रोडक्शन करना है उसके लिए सबसे पहले जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है उसको एक शेड्यूल रिलीज करना पड़ता है कि हम लोग जो है इतना प्रोडक्शन करेंगे और जो प्रोडक्शन करेंगे वो इस बेसिस पे करेंगे, तो वो उसके लिए एक शेड्यूल हम लोग जो है बेसिकली वहां पे मेक करते हैं, रिलीज करते हैं।
अब शेड्यूल जब रिलीज हो जाता है फिर कहता है स्टार्ट ऑर्डर। अब स्टार्ट ऑर्डर से मतलब क्या है वहां पे कि इश्यू ऑफ वर्क ऑर्डर जो है, बेसिकली हम लोग यहाँ पे बात करें कि जो वो इश्यू रहेगा ऑर्डर का वो इस तरह से रहेगा कि जो प्रोडक्शन वर्क है वो प्रोडक्शन वर्क हमें स्टार्ट करना है, तो उसके लिए हम लोगों को एक ऑर्डर मिलेगा कि अब आप लोग प्रोडक्शन अपना स्टार्ट कर दीजिए। अब जब प्रोडक्शन स्टार्ट करना है तो उसके लिए बेसिक चीजें क्या-क्या चाहिए, एक तो रॉ मटेरियल चाहिए और दूसरी चीज हमें जो टूल्स हैं उनकी जरूरत चाहिए। तो अगला ही है इसमें टूल ऑर्डर। अब टूल ऑर्डर में टूल रिलीज करना। अब जो टूल रिलीज करना उसके लिए किस तरह से कि जो अथोराइज टूल हैं, जो अथोराइज टूल की रिक्वायरमेंट्स हैं, उन टूल्स को यानी कि जो नेसेसरी जो टूल्स हैं उन टूल्स को वहां पे ट्रांसफर करना, उन टूल्स को वहां पे पहुंचाना। तो ये बेसिक है हमारे पास जो टूल का ऑर्डर रहेगा। उसके तुरंत बाद क्या है, मटेरियल इश्यू करना, यानी इश्यू ऑफ मटेरियल। अब मटेरियल इश्यू से मीनिंग यहाँ पे क्या है कि जो मटेरियल ऑर्डर है उसको रिलीज करना, कहां से, टू द स्टोर्स, यानी कि जो स्टोर्स हैं उनसे वो जो मटेरियल है उसको वहां से रिलीज करना। तो ये होता है इश्यू ऑफ मटेरियल। अब next point, important point, issue move order. Move order से मीनिंग क्या है यहाँ पे कि मूवमेंट ऑफ द मटेरियल, जो मटेरियल है उसकी मूवमेंट। अब वो मूवमेंट, मूवमेंट कहां कहां से होगी, स्टोर से प्रोडक्शन शॉप, या फिर हम लोग बात करें विद इन शॉप हो सकती है, या शॉप टू शॉप हो सकती है, या फिर जो शॉप है वहां से जो फिनिश्ड पार्ट्स बन जाएंगे, यानी कि जो फिनिश्ड जो हमारे पास जो प्रोडक्ट रहेगा वो स्टोर पे, जहां पे उसकी इन्वेंट्री कुछ परसेंटेज जो होता है, बाकी हम लोग हाथों हाथ उसको सेल के लिए ट्रांसफर करते रहते हैं। तो अब हम लोगों को जो है इश्यू मूव ऑर्डर से मीनिंग है कि पूरा ऑर्डर जो भी था उसके अकॉर्डिंग जो मटेरियल्स बन रहे हैं उनको मूव करना, या फिर raw material machine to machine. तो कहने का मतलब क्या है, उसको कंप्लीट ऑर्डर को मूव करना। नेक्स्ट है time record order. Time record order is the key point. Time order record से मीनिंग है कि जो टाइम उसमें लगना है उस टाइम को अब रिकॉर्ड करना है। अब टाइम जो प्रोडक्शन पे कितना लगा, या फिर स्टार्ट ऑफ वर्क कहां से हुआ और जो फिनिशिंग होगी वो कहां से होगी, यानी जो ऑपरेशंस परफॉर्म होंगे उसके लिए स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम वो सब हम लोग क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। और लास्ट होता है इंस्पेक्शन ऑर्डर। अब जो भी हमने जो बनाया, मेक किया, अब उसके लिए इंस्पेक्शन का ऑर्डर देना। इंस्पेक्शन ऑर्डर से मीनिंग है उसको एग्जामिन करने के लिए, चेक करने के लिए ऑर्डर देना कि अब आप लोग उनको चेक करो और वो विद इन स्पेसिफिकेशंस है, विद इन वो जो है हाईएस्ट एक्यूरेसी के साथ है, विद इन स्टैंडर्ड्स बने हैं, तो इट मींस वो सारे हमारे बिल्कुल ठीक है। तो इट मींस जो इंस्पेक्टर है वो अपने जो भी नेसेसरी टूल्स हैं उन टूल्स की सहायता से इंस्पेक्शन करेगा और इंस्पेक्शन करने के बाद फिर उस चीज़ पे वो जो है अपनी एक रिपोर्ट तैयार करेगा और वो रिपोर्ट जो है वो देगा कि किस बेसिस पे किस तरह से वो ठीक रहे या नहीं रहे, क्वालिटीड है या नहीं है। तो ये है हमारा इंस्पेक्शन टाइप ऑर्डर। तो इस तरह से इस सिंपल से फिगर काफ़ी बार मैंने बनाए इस तरह के फिगर, तो इस तरह के आप भी फिगर बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और भी कोई हो सकता है जो ब्लॉक्स हैं उन ब्लॉक डायग्राम्स बनाइए, सर्कल की बजाय जो हम लोग हैं रेक्टेंगुलर शेप के बना के उसको एक सीक्वेंस में फ्लो चार्ट जैसे होता है वैसे बना सकते हैं। तो उससे क्या होता है, एग्जाम में आपको उससे उसका बेनिफिट मिलता है, एक्स्ट्रा नंबर्स आपको मिलते हैं। तो ये जो है हमारे पास एक्टिविटी परफॉर्म होगी या इसका प्रोसीजर हम लोग जो है despatching का फाइंड कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों हमारे पास आज despatching and the various activities और procedure of despatching. Thank you दोस्तों।